चलो बताओ Powerpoint को स्टार्ट कैसे करते हैं? नीचे Powerpoint लिखेंगे स्टार्ट में और इसको क्लिक करेंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पे एक तो ऑप्शन आता है बनाने का कि वह आप नया बना सकते हो, एक ऑप्शन आता है प्री डिफाइन, यानी पहले से डिफाइन टेम्पलेट। टेम्पलेट मतलब समझते हैं कि नहीं, आपको एक सांचा दे दिया जाएगा। जैसे मान लो आपको बोला जाए गुजिया बनाने को, ठीक है, उसमें सिर्फ रॉ मटेरियल आपके पास में और सांचा नहीं है, तो क्या करोगे आप? जैसे समोसा बनाते उसके लिए सांचा थोड़ी आता है, हाथ से शेप देना पड़ता है कि नहीं, तो मेहनत लगती। अब हो सकता है उसका सांचा आ जाता तो कोई भी अनाड़ी बनाने लगता, ठीक है। पर अभी क्या होता है, आप सब चीज बना लो पर शेप नहीं बनेगा अच्छा तो आपको खाने में फील नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि अंदर स्वाद रहने के साथ साथ दिखावा भी बहुत जरूरी है। अगर आप कहाँ चले जाओ, वैशाली राजपुरोहित कहीं भी चले जाओ, वहाँ बना बनाया अगर बेकार दिखेगा, वो कितने अच्छा स्वाद हो, आप खाने की इच्छा जाहिर नहीं करोगे, नहीं करोगे। तो दोनों चीज होना चाहिए कि नहीं? एक तो दिखागा, दिखागा भी, मतलब दिखाने का चीज भी होना चाहिए और दूसरा अंदर से स्वाद भी होना चाहिए। जैसे मान लो गाड़ी है, गाड़ी अच्छी झकास दिख रही है और पिकअप ही नहीं ले रही है, फिर क्या करोगे? अरे क्लच प्लेट क्या है, उसको चलाने की कोशिश ही नहीं होगी, ठीक है। तो दोनों चीज होना चाहिए। तो यहाँ देखो आपके पास एक खाली चीज मिल जाती, खाली मतलब होता है आप उसमें कलर डाल सकते हो, बैकग्राउंड कलर डाल सकते हो, उसके स्टाइल सारी चीज चेंज कर सकते हो अपनी मर्जी से। पर कुछ चीजें ऐसी रहती है जो बनी बनाई मिलती है, उसे बोलते हैं टेम्पलेट। तो टेम्पलेट हम यहाँ से ओपन करते हैं कोई भी। अब ये टेम्पलेट कुछ ऑनलाइन होती है, अब आपके सिस्टम में अगर ना खोले तो ऐसा नहीं सोचना, आप उसको इंटरनेट से कनेक्ट करोगे तो ये सारी चीजें आपकी डाउनलोड होकर खुल जाएगी। चलो यहाँ से कौन सी खोलें, ये वाली, ठीक है। जैसे हम इसको क्लिक करते हैं तो देखो ये क्या बोल रहा है, देखो ये देखो अठारह सौ इक्यावन केबी की है, इसका मतलब डेढ़ दो एमबी के आसपास की है, ठीक है। एक हजार केबी में एक, एक एमबी होता है। तो आप जैसे इसको क्रिएट करोगे देखो डाउनलोडिंग हो गया और ये ओपन हो चुकी है। देखो इसमें कुछ चीजें बनी बनाई आ गई है। अब आप चाहते हो इसमें कोई पिक्चर को चेंज कर दे, टाइटल वगैरह डाल दे, तो ये दो पेज की है इसलिए कम साइज, अगर ज्यादा आप पेज वाली करोगे तो ज्यादा साइज की मिलेगी, ठीक है। तो ये हो गई बनी बनाई टेम्पलेट। जैसे एग्जाम में पूछा जाएगा Powerpoint में टेम्पलेट क्या होती है, तो आप बता पाओगे? बता दोगे ना, बनाते कैसे वो बता दोगे, बनाने का कोई सवाल ही नहीं है, क्लिक करना है और बन जाती है, स्टेप्स लिखना एक तरीके से, ठीक है। पर नया बनाने को बोले तो ये बताओगे कि नहीं, बन जाएगा। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारा नया बन जाता है प्रेजेंटेशन। अब हमको इसमें एक ही स्लाइड मिलती है, पेज को क्या बोलते हैं यहाँ पे, स्लाइड। नई स्लाइड लाने का हमने देखे थे, इस प्रकार हम ला सकते हैं, ठीक है, बताए थे कल। उसके बाद मैंने बताया था डिजाइन में जाकर आप टेम्पलेट बदल सकते हैं, आप कोई भी टेम्पलेट, देखो ये भी प्री डिफाइंड चीजें है, मतलब जो हमारी टेम्पलेट है ब्लैंक, उसमें स्टाइल अप्लाई हो जाती है बनी बनाई। अब जैसे आइसक्रीम के फ्लेवर आते हैं, हर चीज के फ्लेवर आते हैं कि नहीं, उसी प्रकार इस पर्टिकुलर जो टेम्पलेट है इसके फ्लेवर है चार, इसे बोलते हैं वेरिएंट। क्या बोलते हैं, वेरिएंट। जैसे मान लो ये देखो हमको ये कलर चाहिए, ये वाला चाहिए, स्टाइल चेंज नहीं हो रही है, सिर्फ आपका जो क्या चेंज हो रहा है, लुक, ठीक है। ये देखो ठीक है, तो जो भी लाना चाहते हो आप ला सकते हैं। चलो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये देखो यहाँ पे हर एक पेज में आ गई है। उसके बाद मैनुअली अगर कलर करना था तो हमने कहाँ से देखे थे, फॉर्मेट बैकग्राउंड में आप पांच प्रकार से कलर कर सकते हो। सॉलिड मतलब सिंगल कलर, ग्रेडियंट मतलब डबल या डबल से अधिक, पिक्चर और टेक्सचर मतलब पिक्चर आप कोई भी पिक्चर ला सकते हो। टेक्सचर में आप यहाँ से देखो आपके पास इतनी सारी स्टाइल है, तो इनमें से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट जो चीज देखे थे वो हमने देखे थे पैटर्न, ठीक है, पैटर्न भी देख लिए थे। अब ये एक में करना है सभी में करना है, वो नीचे आपके पास ऑप्शन दिया है अप्लाई टू ऑल। इसका मतलब है इसमें बस नहीं होगा, किसमें हो जाएगा, नीचे जितनी भी स्लाइड है सभी में अप्लाई ऑल करेंगे तो वो आ जाएगा, ठीक है। अब आप चाहे तो स्टाइल चेंज कर सकते हैं, देखो यहाँ से स्टाइल चेंज हो रही, कोई भी स्टाइल ले सकते हो, ठीक है। अप्लाई ऑल कर दोगे ये सब में आ गया, देखो हो गया। उसके बाद हमने क्या देखे थे, अगर इसका लेआउट हमको चेंज करना है बाद में तो हम लेआउट में जाकर यहाँ से लेआउट चेंज कर सकते थे, देख लिए थे ना ये। उसके बाद क्या देखे थे, न्यू स्लाइड बनाते समय भी आपको लेआउट की स्टाइल दिख रही है कि आप कौन सा लेआउट लेना चाहते हैं। मान लो आपको यहाँ पे नई स्लाइड लेना है तो डायरेक्टली देखो इस वाली स्लाइड का देखो कॉपी आ गई। कॉपी मतलब जो फॉर्मेट यहाँ है वही फॉर्मेट नीचे आ गया। जैसे आप किसी को बोल देते हैं ना चलो इस लाइन में चलो कंटिन्यू, अगर आपने कुछ निर्देश निर्देश सब चलते रहेंगे, पर अपन ऐसा बोल देंगे पांच व्यक्ति लेफ्ट में जाएंगे फिर पांच खत्म, नहीं आप पांच राइट में जाएंगे, तो ऐसे आप बोलते जा रहे हो, इसका मतलब आपकी मर्जी से चल रहा है। पर आपने बोल दिया चलो चलो मतलब एक चला तो सब चले, तो इसका मतलब राइट क्लिक करके आपने सिर्फ न्यू बोला है, तो उसको तो पता है कि स्टाइल चल रही है तो वो स्टाइल में ला देता है। पर नहीं, हमको यहाँ पे क्या चाहिए अपनी मर्जी से, तो आप बोलोगे इसमें से क्या चाहिए, जैसे कंपैरिजन चाहिए तो आप देखो आप कंपैरिजन वाली आ गई, तो मतलब आपकी मर्जी अगर चलाना तो आप इसमें जाओ, नहीं चलाना है तो आप कहीं भी। अच्छा यहाँ पे स्टाइल आ गई कंपैरिजन की, पर उसके नीचे आप राइट क्लिक करोगे न्यू, तो आपको देखो क्या मिल रहा है कंपैरिजन, क्योंकि उसको पता है ऊपर कंपैरिजन लिया मतलब न्यू बोल दिया, तो न्यू बोल दिया तो वो स्टाइल उन्होंने ला दिया। तो जब कभी आपको रेडीमेड वही वही लाना है तो आप सिर्फ राइट क्लिक करके न्यू ले आओ, या फिर आप कंट्रोल प्लस एम करोगे तो भी आ जाएगा, पर यहाँ पे नहीं आ रहा, आप करे थे क्या, आ रहा है, ठीक है, कंट्रोल प्लस एम आ जाएगा, इसमें शॉर्टकट ओवरलैप हो जाती है। चलो यहाँ पे और क्या कर सकते हैं अपन, इस स्लाइड की डुप्लीकेट भी कर सकते हैं। जैसे राइट क्लिक करें तो देखो क्या हो रहा है, डुप्लीकेट। इसका मतलब अगर हम इसमें कुछ लिखते हैं, चलो यहाँ पे हम कुछ लिख देते हैं, कंप्यूटर के कुछ एलिमेंट्स होते हैं जैसे हार्डवेयर होता है, और क्या होता है, सॉफ्टवेयर होता है, और तीसरा व्यक्ति होता है हम खुद यानी यूजर। तो ये अगर तीन चीज में से एक भी मिस है तो आपका कंप्यूटर पूरा नहीं कहलाएगा। यानी कंप्यूटर सिस्टम सुने कि नहीं आपने, कंप्यूटर सिस्टम हार्डवेयर है सॉफ्टवेयर है, चलाने वाला नहीं है तो वो मरे हुए के समान है, समझ गए। कीबोर्ड से आप कुछ नहीं करोगे, माउस से आप कुछ नहीं क्लिक करोगे तो वो कुछ कर लेगा अपने मन से नहीं। अब चिट्ठी थोड़ी है रोबोट का जो कुछ कर लेगा, वो उसको भी पहले निर्देश दिया गया था उसके बॉस के द्वारा। तो यहाँ पे तीनों चीजें होना जरूरी। अब देखो ये हमने बनाए हैं और यहाँ से हम अगर इसको कंट्रोल डी करते हैं तो देखो जरा उसी का डुप्लीकेट नीचे आ गया, इसका मतलब डुप्लीकेट भी हो रहा है, ठीक है। उसके बाद और क्या देखे थे, धोखे से आप ये लेआउट को चेंज कर देते हो, हो जाता ना कभी गलती नहीं होती, जैसे खींचते समय इधर कहीं और धोखे से ये देखो ये और कहीं चला गया, चलो इसको बहुत अंदर कर देते इधर, ये देखो अब इनमें एक टेक्स्ट बॉक्स है, दो है, तीन है। अब हमको जो टेक्स्ट बॉक्स है वो गलती से बिगड़ गए हैं, तो हम चाहते हैं उसको रीसेट करना। देखो रीसेट लिखा, रीसेट मतलब हो जाता है पुरानी अवस्था में, जैसे मोबाइल रीसेट मार देते कि नहीं तो नया कंपनी जैसा हो जाता है, वैसे ये स्लाइड जैसे हमने लेकर आए थे वैसी हो जाती है। उसके बाद चलो यहाँ पे हम जो है और क्या देखे थे, टेबल इंसर्ट करना बन जाएगा आपसे। टेबल कैसे लाते हैं, सीधे आप इतना सेलेक्ट करो और आपका टेबल आकर तैयार। आप उसमें रिकॉर्ड टाइप कर सकते हो, देखो सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस जो भी लिखना है, ठीक है। बढ़ाना है इसमें रो तो टैब दबाते जाओ, देखो ऑटोमेटिक बढ़ रहा है, जैसे वहां पे बढ़ता था MS Word में। उसके बाद फिर इंसर्ट में जाओ, पिक्चर ला सकते हैं अपन, दूसरी स्लाइड में लाओ। चलो शुरू से लेकर आते, यहाँ पे हम जो है क्या लिख देते, यहाँ हम लिख देते हैं कंप्यूटर, ठीक है। इसमें सब टाइटल डालना डाल सकते हैं, मेन हेडिंग रहती है और एक सब हेडिंग। इसमें पिक्चर लाना तो कैसे लाएंगे, यहाँ पिक्चर ले आए दिस डिवाइस, और दिस डिवाइस में जाके हम क्या कर देते हैं, यहाँ गए, पिक्चर रहना चाहिए आपके पास में कोई भी लोकेशन पे, और उसको आप क्या करोगे सीधे इंसर्ट, और ऐसे इसको सेलेक्ट करके मतलब छोटा बड़ा आप ऐसे कर सकते हो। ये हमने छोटा बड़ा कर दिए। उसके बाद नेक्स्ट में गए तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं आप, चलो यहाँ सब्जेक्ट लिख देते हैं, ये सब्जेक्ट लिख दिए। और सब्जेक्ट कौन कौन से हो सकते हैं आपको पता होना चाहिए आपके सब्जेक्ट, फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। दूसरा सब्जेक्ट होता है आपका PC Packages, और PC Packages में तीन या चार चीजें होती, कितनी होती है, चार चीजें, डेटाबेस यूजिंग MS Access, और चौथा जो सब्जेक्ट है आपका कौन सा है, फंडामेंटल्स ऑफ मल्टीमीडिया, ठीक है। ये हो गया। अब इसमें आप देखो यहाँ पे बुलेट्स आ रहा है, बुलेट्स दिख रहा है, बुलेट्स मतलब होता है कोई भी चिन्ह, जैसे आपको बोला जाता है ना कि चलो पॉइंट बनाकर लिखो, तो आप एक तो नंबर डाल देते हो one two three A B C D Roman में वन टू थ्री जो भी है, और एक आप एरो बना देते हो या कहीं कहीं स्टार बना देते हैं, बनाते हैं। तो बिना नंबर वाली चीजें या तो वो बुलेट हो सकती है, कोई भी हो सकती है, तो वो ले देखे सब बुलेट कहलाती है। तो इसका मतलब जो है इसके अंदर जितनी भी चीजें है ये सब बुलेट है। अब बुलेट में कैटेगरी अलग है ना, देखो सिंपल आएगा बुलेट, सर्कल आएगा, स्क्वायर आएगा, देखो स्क्वायर खोखले वाले आएंगे, देखो स्टार टाइप की चीजें, देखो एरो, राइट का निशान, तो जो भी आपको लाना। अब एक में बस आ रहा है, देखो क्यों आ रहा है एक में बस, क्योंकि हमने एक ही को सिलेक्ट करे। अगर हम सीधे बॉक्स को सिलेक्ट कर देते हैं, देखो बॉक्स मतलब देखो घर में चार सदस्य, चार को टारगेट बना सकते हैं हम एक को, पर हमने बोल दिया मकान नंबर 420 जो भी है, तो 420 मकान में 10 सदस्य होंगे, 10 के 10 सेलेक्ट है, ठीक है। चलो हमने क्या करे हैं, बॉर्डर को सेलेक्ट, तो अब जाकर देखो जरा, देखो सब में हो रहा है, इसका मतलब बॉक्स सेलेक्ट कर लो आप, या तो एक और तरीका है कौन सा, आप इनको कंट्रोल ए कर लो, कंट्रोल ए पता है कि नहीं सबको, सेलेक्ट ऑल, ठीक है जी। देखो अब यहाँ से अब आपको कलर पसंद नहीं आ रहा, तो कलर पसंद नहीं आ रहा तो आपको पता नहीं यहाँ आपने क्या लिए थे, टेम्पलेट, टेम्पलेट चेंज कर दो, ये वाला ठीक लग रहा, ठीक है, जो भी ठीक लगे आप बदल लेना, कहाँ से, डिजाइन से। और मैंने मैनुअली भी बता दिया हूँ, फोरग्राउंड जो आपका फॉर्मेट बैकग्राउंड है, इससे आप खुद से बना सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा मेहनत लगेगी, जैसे रहता हम इसके पीछे हमारी कंपनी का बैकग्राउंड लाना चाहते हैं तो किसके थ्रू ला सकते हैं, फॉर्मेट, है ना। नहीं लाना तो आपके पास रेडीमेड भी दी चीजें, कई कई को रेडीमेड पसंद नहीं है, सिलवा के पहनते कपड़े, है ना, तो दोनों ऑप्शन रहते ही कि नहीं। अब ऐसा ऐसा थोड़ी है कि संविधान में लिख दिया गया है कि जो रेडीमेड कपड़े नहीं पहनेगा उसको फांसी की सजा, ऐसा होता है क्या? नहीं भाई, सुविधा है तो यहाँ भी सुविधा है कि नहीं बताओ। खुद से भी फॉर्मेट कर सकते हैं और रेडीमेड चीजें भी। रेडीमेड वाली को बोलते हैं थीम, और खुद से मतलब कस्टम, है ना। देखो कस्टमाइज लिखा होगा, ठीक। चलो ये कर लेना आप। इंसर्ट में अपन ने पिक्चर लाना देखे हैं, चलो यहाँ सब्जेक्ट देख लिए। अब इन सब्जेक्ट में एक एक करके हम डिस्क्राइब करना चाहते हैं, अब नीचे करेंगे ना। चलो यहाँ किसके बारे में बता देंगे बताओ जरा, फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स के बारे में ये हमने लिखे। फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर में क्या क्या पढ़ेंगे अपन, हार्डवेयर के बारे में पढ़ेंगे, सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ेंगे, और क्या पढ़ेंगे बताओ जरा, प्रोग्रामिंग के बारे में पढ़ेंगे, इंटरनेट, है ना, और क्या पढ़ेंगे हम, नेटवर्किंग के बारे में, ठीक है। ये सारी चीजें हम इसमें पढ़ेंगे। अब इन सब की डिटेल आप हर एक पेज में नहीं दोगे, देंगे कि नहीं बताओ। अच्छा ये वाले पेज हमारे काम के ही अभी, क्योंकि इसमें तो हम नहीं करेंगे, तो हम सीधे जाकर इसका लेआउट चेंज कर देंगे, बोलेंगे टाइटल और कंटेंट वाला हो जाए। देखो बाद में भी चेंज कर सकते हैं, कर सकते कि नहीं, जो कि कोई बिगड़ गया तो अपन सुधारते कि नहीं उसको, पर आज की डेट में नहीं सुधारते, ठीक है। ये ऑप्शन रहना चाहिए, लेआउट चेंज कर दो, कोई ज्यादा दूसरे रास्ते में बदल रहा है, मंत्र पढ़ो और लेआउट चेंज, है ना, ऐसा होता है क्या? जादू टोना हो जाएगा। सीखा करो आप, काम की चीजें सीख लो, मैजिक बोलते हैं उसे, है ना। जादू मतलब देखो एक अच्छा रहता है और एक बुरा रहता है। जैसे रहता है ना, कोई जादू टोना कर दिया तो व्यक्ति मतलब उसका व्यवहार ही बदल जाता है, बदलता है कि नहीं, तरह तरह की हरकतें करता है, फिर उसको झाड़ फूक की जगह और कहीं कहीं धागा बनवाएंगे, कहीं कुछ कुछ करवाएंगे उसका, जबकि ऐसा कुछ होता है क्या? आपके दिमाग के पास दिमाग नहीं है, ठीक है, आपके दिमाग को बताना पड़ेगा कि उसके ऊपर ऐसी कोई प्रक्रिया नहीं होती है, ठीक है, और वो मान लेता है तो हो जाती है। उनने मान लिया कुछ, कोई ने कुछ कर दिया तो मतलब करा है भाई, सिंपल सी बात। बताया ना मैंने, जहर, सांप का जहर कैसे लगा था, खुद का जहर से मारा था वो कि सांप के जहर से मारा था? तो बस, तो फिर दिमाग ने जहर बनाया है, ठीक, ठीक है। एक, एक और कहानी सुनो सांप वाली। एक व्यक्ति ने मर्डर किया था, जो भी उसको फांसी की सजा होना था, दूसरे दिन, एक दिन पहले उससे एक प्रयोग करा गया, किसके द्वारा, डॉक्टर के द्वारा किया गया, क्योंकि ऐसा डॉक्टर ही कर सकते हैं। उसको बोला गया कि तेको कल फांसी तो होना ही है, तो एक काम करते, तेको कालिया नाग से कटवा के और भाई किसी से भी तो मरेगा ही तू। तो उसको बोला गया कि तेको कालिया नाग से कटवाएंगे, कालिया नाग से कटवाएंगे या कोबरा से, जो भी जहरीला बहुत रहता है कि नहीं, तो वो फील कर लिया उनने कि मेरे को कोबरा से कटवाएंगे, कोबरा से कटवाएंगे। अब उसकी आंख में पट्टी बांध दी गई, उसके दिमाग में क्या चल रहा बताओ, कोबरा से काट के हाँ मरेगा, कट, कटवाया जाएगा और मरेगा। अब आंख में पट्टी बांध दी गई और सीधे ले जाके उसको निडिल रहती है ना, सुई, कपड़े सिलने वाली बारीक वाली या निडिल, थोड़ा सा टोंच दिया गया, तो उसको क्या फील हुआ? कोबरा ने काट दिया। जैसे ही उसको ऐसा पहुंचा गया वो एक सेकंड के बाद मर गया। अब बताओ, हार्ट अटैक नहीं, जहर क्रिएट दिमाग में हुआ है, कोबरा में नहीं। तो अगर हम सोच लेते हैं कि हमको नहीं मर सकते हम, तो बिल्कुल नहीं मरेंगे। ये है रियल। यानी 99% हमारा दिमाग जहर बनाता है, तो 99% पावरफुल है कि 1%? यानी कि मरेगा व्यक्ति खुद से, दूसरा नहीं मारता कभी। ठीक है, चलो आगे देखेंगे बाकी कथा। चलो यहाँ देखो, अपन ने यहाँ पे क्या लिखे, हार्डवेयर। अब हार्डवेयर के बारे में क्या क्या चीजें आ सकती बताओ जरा। हार्डवेयर में ऐसी चीजें आती है जो हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, कंप्यूटर को चलाने के लिए सहायक हो। आप छू सकते हैं, देख सकते हैं, मतलब लकड़ी, लोह, लंकड़ कुछ मत छू देना। कीबोर्ड है, माउस है, जो भी सपोर्टिंग चीजें होती है किसमें, कंप्यूटर में। जैसे हम नॉर्मली बोले तो इनपुट डिवाइसेस सब आ जाएगी। इनपुट डिवाइसेस मतलब क्या क्या हो सकती है जिससे हम कंप्यूटर को निर्देश देते हैं। चूहा, चूहा मतलब माउस, ठीक है, टाइपिंग का यंत्र यानी कि कीबोर्ड, बोलने का यंत्र मतलब माइक, देखने, आप देखने का तो आएगा नहीं, क्यों? क्योंकि वो आउटपुट में जाएंगे। तो और क्या क्या आ सकता है? आप शॉपिंग करने गए कि नहीं गए है ना, वह देखो एक प्रोडक्ट में स्कैन करा उनने और उसकी प्राइस उधर आ जाती है, उसे बोलते हैं बारकोड रीडर। क्या बोलते हैं? बारकोड रीडर, छोटा सा रहता है ना वो, ठीक है। यहाँ लिखेंगे इनपुट डिवाइस हो गई। दूसरी क्या होती है? आउटपुट डिवाइसेस, जिससे हमको प्राप्त होता है, मॉनिटर, साउंड सुनाई देता है और प्रिंट भी निकलता है। तो ये सब बेसिक चीज हो गई। कुछ होती है प्रोसेसिंग डिवाइस, सीपीयू सुने हो, processor, graphics, graphics card, GPU वगैरह, ये सब जो है अंदर, साउंड कार्ड है, नेटवर्क कार्ड है, ये सब प्रोसेसिंग करते हैं अंदर। तो ये सारे क्या हो गए हमारे हार्डवेयर। अब बताओ सॉफ्टवेयर क्या क्या होते हैं। यहाँ पे हम पीसी पैकेज ना पढ़ के फंडामेंटल पढ़ने लगे हैं, मान लो ले देखे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो काम की चीज हमारा प्रेजेंटेशन भी बन रहा है, दूसरा पढ़ाई भी हो रही है, ठीक है। तो कभी भी आलतू फालतू प्रेजेंटेशन मत बनाना, जो काम का है उसी को बनाओ, काम भी हो जाएगा और हमारी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। दो काम करके चला करो आप, एक काम दो विश्राम सुने कि नहीं, या फिर एक तीर से दो शिकार भी सुने होंगे आपने, ठीक है। पता चल रहा है जैसे मोबाइल चलाने का एक तो चलाने का रहता भी है कि भाई चलाना ही है, दूसरा आप उसमें पढ़ लो या फिर कुछ ऐसी चीज कर लो कि हम चलाना भी हो जाए और गेम भी खेल लें, ठीक है। तो ऐसी चीज करा करो ताकि मोबाइल भी सोचे कि ये व्यक्ति यूटिलाइज ही करता है, बर्बादी नहीं करता, ठीक है। वो भी परेशान रहना चाहिए और परेशान होकर वो आदत बना लेगा, कोई दिक्कत थोड़ी उसमें। इसमें तीन प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं, कौन कौन से? सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो कंप्यूटर को चालू रखने का काम करते हैं, बाद में विस्तार से पढ़ेंगे। दूसरे होते हैं हम जो MS Word, PowerPoint, Excel पढ़ रहे हैं, वो कहलाते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तीसरे होते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। कौन से होते हैं?
यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो इनको हम नॉर्मल कैसे समझे? देखो आप पैदा होते हो, ठीक है, अब सीधे अवतरित थोड़ी हुए होंगे, पैदा हुए होंगे सब, कि कोई अवतरित हुआ इसमें? अवतरित होने का मतलब सीधे बिल्कुल कॉपी पेस्ट इधर, और पैदा होने का मतलब होता है पूरी प्रोसेसिंग हुई है और फिर वो छोटे से बड़ा हुआ है, नहीं सीधे इतने बड़े निकल कर आ गए, मतलब इधर बाहर से कहीं टपक गए, तो उसे बोलते हैं अवतरित होना। जैसे भगवान का कोई जो है मतलब रूप आता है तो उसे अवतरित बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखो, जैसे ही हम पैदा हुए तो उस समय हमारे पास रहता है सिर्फ सिस्टम सॉफ्टवेयर। कौन सा रहता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर, यानी कि हम जो बेसिक एक्टिविटी वो कर सकते हैं, जिंदा है हम और थोड़े बड़े होते सीखने के कगार पे है। फिर हम समय समय पे हमारी जरूरत के अनुसार इंग्लिश सीख लेंगे, जापानी सीख लेंगे, जो भी सीख लेंगे, मैथ्स की कोचिंग कर लेंगे, दुनिया भर का सीखते कि नहीं, जरूरत के हिसाब से सीखते कि अनावश्यक ही सीखते रहते। और अनावश्यक सीखना मतलब हुआ हुआ, एक ने कुछ करा बीई मतलब इंजीनियरिंग, उसके आसपास वाले चलो मेरे पड़ोसी ने बीई करा चलो, एक ने करा बीसीए चलो बीसीए करो, एक ने पीएससी कोचिंग करा चलो पीएससी कोचिंग, उनका इंटरेस्ट है ही नहीं, पर वो क्या कर रहा है, भगदड़ में शामिल हो रहा है, समझ गए। तो हालांकि वो भी जरूरत है, ऐसा मान लो, ले देखे लग गया तुक्कत लग गया। तो जो जरूरत के हिसाब से हम सीखते हैं उसे बोलते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब समय समय पे आप सीखते रहते हो तो एनर्जी खत्म हो जाती है, समय समय बीमार हो जाते हैं, तो किसकी जरूरत पड़ेगी? दवाई गोली, डॉक्टर, खाना पीना, जूस है, चखना है, जो भी है ना, सारी चीज की जरूरत पड़ती कि नहीं। तो जो सपोर्टिंग चीजें जो हमको चलाने का काम करती है वो कहलाती है यूटिलिटीज, ठीक है। जैसे हम पुराने कपड़े पहन पहन के परेशान हो गए, नए कपड़े लेंगे तो वो क्या है, आवश्यक नहीं है, यूटिलिटी है, सपोर्टिंग। कुछ चीजें आवश्यक होती भाई, कपड़े ही नहीं पहनेंगे तो वो गलत बात हो जाएगी, पर पहने हैं और फिर शौक लगा कि दूसरे लाना है तो वो हो जाएगी यूटिलिटी, यानी सपोर्टिंग। मानसिक देखो संतुलन रहता है कि नहीं, जैसे आप बोर हो जाते हो, बोर क्यों होते हो? आपने दिमाग को बोल कर रखा है कि एक चीज मत कर, जैसे आप कोई एक सब्जेक्ट पकड़ ली, उसी उसी पढ़ बोर हो जाते, जबकि बोर होना, मैंने कल बताया ना, एक सब्जेक्ट पढ़ना अच्छी बात है, बोर नहीं होना है। एक सब्जेक्ट आप पढ़ोगे तो उसमें कंटिन्यूटी बनी रहेगी, पहचान बन जाएगी उससे, और पहचान बनेगी तो क्या होगा, वो समझेगा आपको और आप भी उसको समझोगे, तालमेल बैठता है कि नहीं। चलो यहाँ भी सिस्टम को चालू रखने का काम सिस्टम सॉफ्टवेयर, हम जरूरत के हिसाब से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर कभी कभी बीमार हो जाता है, स्लो हो जाता है, कभी कभी टेम्परेरी फाइल, तो उसको मैनेज कौन करेगा, यूटिलिटी। चलो तीसरी चीज होती है प्रोग्रामिंग। प्रोग्रामिंग जो होती है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जो बनते हैं वो प्रोग्रामिंग में ही बनते हैं। प्रोग्रामिंग मतलब एक भाषा। अभी मेरी भाषा, मेरे, मेरे द्वारा बोली गई चीजें आप समझ पा रहे हो, सुन पा रहे हो, क्यों? क्योंकि भाषा है। अगर मैं इकड़म तिकड़म कुछ भी बोल दूं तो समझोगे क्या? क्योंकि वो भाषा आपको आती ही नहीं है। तो मतलब भाषा मतलब विचारों का आदान प्रदान का माध्यम है ना, मतलब एक व्यक्ति यहां से लेकर वहां तक जो समझा सकता है। अब ऐसा अपन बोलेंगे तो भी भाषा है कि नहीं, डन। और ऐसा बोले तो बहुत बढ़िया, ठीक है। और दो बार ऐसा करे तो, है ना, बोलते नहीं ऐसा करे तो, इसका मतलब ये भी क्या है, लैंग्वेज है, साइन लैंग्वेज, सिंबॉलिक लैंग्वेज, ठीक है। ये लिखित वाली होती है, कुछ मौखिक होती है, ठीक है। चलो यहाँ लैंग्वेज भी अलग अलग प्रकार की होती है, हमने बना लिए वैसे। और क्या पढ़ सकते हैं इसमें अपन, इंटरनेट। चलो इसमें हमने फंडामेंटल के सारे टॉपिक लिख लिए क्या, देखो कहाँ से, यहाँ से, है ना, एक दो तीन चार पांच। अब दूसरा सब्जेक्ट बताओ मुझे क्या है, इनको डिलीट कर देते हैं और यहाँ से हम जो है नई स्लाइड इंसर्ट करते हैं। ये हमने बहुत सारी इंसर्ट करके डुप्लीकेट कर ली। यहाँ कौन सा सब्जेक्ट बताओ जरा, पीसी पैकेज में क्या क्या हो सकता है। सबसे पहले विंडोज, फिर वर्ड, फिर एक्सेल, और उसके बाद था PowerPoint. अब इनको भी समझाओगे अलग अलग कि नहीं समझाओगे? विंडोज को अपन अलग टॉपिक, आप नीचे लिख लेना पॉइंट्स, नहीं लिखोगे कोई दिक्कत नहीं, मैं समझा देता हूँ अभी। नेक्स्ट वर्ड है, और नेक्स्ट क्या हो सकता है, एक्सेल। थोड़े और इज्जत से लिख देना, MS Excel बोल देना उसको। क्या होता है, सामने वाले को इज्जत से बोलने में हमारा कोई घाटा नहीं है, पर उसका बहुत बड़ा घाटा हो जाता है, आपका काम बनने की जगह बिगड़ जाता है, ठीक है। डबल बार जी लगाओ, सामने भी जी पीछे भी जी, सामने वाला फ्लैट हो जाए बिल्कुल, ठीक है। फिर मतलब सामने वाला काम करने के लिए बिल्कुल इच्छुक हो जाएगा, नहीं यार बहुत अच्छा व्यक्ति, इसका काम तो करना चाहिए पहले, होता है कि नहीं। एक तो काम पैसे से होता है और एक मुंह से, मुंह से समझ रहे हैं ना, आपका व्यवहार से, मतलब आप बोल कैसा। कई रहते हैं ना चापलूस टाइप की, काम निकलाना रहता चनिक झाड़ पे क्या कहाँ कहाँ चढ़ा देते भगवान जाने, ठीक है। तो वो दो प्रकार के होते, फिर भी काम निकालने के लिए मुंह काम आया ना, तो आपको हमेशा वैसे बन जाना है। क्या घाटा हो रहा है उससे बताओ, कोई खरीद के दे रहा है आपको चीज? पैसा तो चलो ठीक है, है पर पैसा के साथ साथ कई बोलते हैं ना, अकड़ रहा है कि अच्छा कितना पैसे वाला, रख ले तेरा करवा ले काम, देखता हूँ तेरे को भी, ऐसा बोलते कि नहीं। अगर आप इज्जत से बोल दोगे तो पैसा भी नहीं लेगा, ठीक है। जहां देने के बाद वहां दे ही देना, नहीं तो ऐसा बोलना तेरे की इज्जत से बोला फिर भी पैसे ले रहा है, ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है, गलत बात हो जाएगी। चलो नेक्स्ट सब्जेक्ट क्या है, MS Access. MS Access में क्या क्या पढ़ेंगे अपन, अभी बता देता हूँ एक ओवरव्यू। हम पढ़ेंगे उसमें पहले तो पढ़ेंगे डेटाबेस क्या होता है, क्या पढ़ेंगे, डेटाबेस क्या होता है। उसके बाद हम पढ़ेंगे टेबल क्या होता है। टेबल पता है कि नहीं, बनाए हो ना, लकड़ी वाला नहीं, वहां लकड़ी वाला बनाने के कारपेंटर बन जाओगे आप, ठीक है। वहां बनाए ना रो और कॉलम। उसके बाद हम पढ़ेंगे क्यूरीज, फिल्टर पढ़े कि नहीं, फिल्टर की बड़ी बहन क्यूरी, ऐसा बोल दो, ठीक है, आगे देख लेंगे उसको। फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे फॉर्म। फॉर्म सुने कहीं कि नहीं सुने? रिपोर्ट सुने कहीं नहीं सुने? फॉर्म सुने कि नहीं? नहीं सुने फॉर्म? फॉर्म नहीं सुने आपने? अच्छा फॉर्म भरे कि नहीं अभी तक कहीं?
तो वो क्या है, वो कोई दूसरी चीज है क्या? अरे वो भी फॉर्म ही है, तो वही फॉर्म यहाँ भी बनता है, ठीक है। पर वो बात हो जाती है डेटाबेस की। तो ये चार पांच चीजें हम इसमें पढ़ेंगे। चलो यहाँ अपन हर एक सब्जेक्ट ऐसे लिख सकते हैं। अब बताओ मुझे, किसी को अगर बोला जाए, हमने कल देखे थे कि एनिमेशन देना, चलो एनिमेशन होता है और एक होता है ट्रांजिशन। तो इंसर्ट में हम देखो क्या क्या ला सकते हैं, बताओ जरा। पिक्चर ला सकते हैं, टेबल ला सकते हैं, शेप, इनमें से कोई भी आकृति ला सकते हैं। उसके बाद मैंने बताया था थ्री डी मॉडल भी ला सकते हैं आप। चलो कंप्यूटर एजुकेशन में हम थ्री डी मॉडल लाते हैं। थ्री डी मॉडल हम लाएंगे, स्टॉक थ्री डी में जाएंगे और यहाँ कंप्यूटर टाइप की कोई डिवाइस दिखेगी, देखो जरा, नहीं दिख रही क्या? दिख रही है, ये तो दिख रही है। चलो लैपटॉप ले आते हैं, इसको क्लिक करो, आपस में बातचीत नहीं, डिलीट मार दूंगा नहीं तो। चलो यहां से क्या लेके आए अपन, कोई भी ला सकते हैं, ये ले आओ, देखो आ गया। अब ये जो है आपका थ्री डी इसलिए बोला गया है क्योंकि देखो सब तरफ देख सकते हैं उसको आप, है ना, ऐसा नहीं है कि एक ही तरफ, ये इमेज नहीं है, इमेज मतलब टू डी और थ्री डी मतलब होता है, जैसे कल बताया था ना मैंने, एक व्यक्ति की फोटो निकाल कर दीवार पर चिपका दी मतलब टू डी, और सीधा सहगा खड़ा कर दो उसको, ऐसे भी देख लो, आड़े भी टेढ़े भी सब तरफ से, तो इसका मतलब क्या है, थ्री डी। तो ये कैसी है अभी, थ्री डी है। मान लो ये उड़कर आए या घूमकर आए, कैसे आए, तो उसके लिए क्या करेंगे अपन, इसमें एनिमेशन देंगे। क्या देंगे, एनिमेशन। अच्छा एक और चीज आपको देखो ध्यान से, एनिमेशन के साइड में ही ट्रांजिशन दिख रहा है। ट्रांजिशंस का मतलब होता है जब आप पूरी स्लाइड को ही रोटेट कराना चाहते हैं, रोटेट या घूमना कैसे भी, तो उसके लिए होता है ट्रांजिशन। जैसे अब इसमें कुछ चीजें होती है जो हम हर एक में दे सकते हैं और कुछ होती है जो पहली स्लाइड में बस दे सकते हैं। तो देख लो पहले क्या क्या हो रहा है एक एक करके, ये देखो, ठीक है, कौन सी अच्छी लग रही बताना मुझे, है ना। अब इसमें देखो बहुत सारे हैं, जैसे देखो ये है ना, ठीक, ये देखो पर्दा गिरता है कि नहीं, और इसमें पर्दा खुलता है, है ना। और ये वाली जो होती है ये कभी भी फ्रंट पेज में दी जाती है, पर्दा खुलने वाली, और जगह मत देना, पता चल रहा मूवी शुरू हो रही तब भी दे दिए, अल्लू अर्जुन बाद में पिटाई कर रहा तब भी दे दिए, ठीक है, किसी हीरोइन से मिलने जा रहा तब भी दे दिए, तो फिर ऐसे में तो मूवी कितने बार शुरू कर दिया आपने, गलत हो जाएगा ना। तो इसलिए क्या करना है, कुछ आपका कॉमन सेंस काम करेगा। देखो टूल का उपयोग मैं बता दे रहा हूं, अब आप कितना अच्छा उसको उपयोग करते हो। एक होता है ज्ञान, बनी बनाई चीजें क्या उपयोग करना, और एक होती है कला। बनी बनाई चीजें जो होती है उसे विज्ञान बोलेंगे, और जो उपयोग करेंगे हम अपनी अनुसार उसे कला बोलेंगे, आर्ट, ठीक है। तो आर्ट आपके हाथ में है, ठीक है, विज्ञान तो आपको समझ में आ ही रहा है, है ना, बाकी कला आप उपयोग करना, कौन कितना अच्छा बनाता है। आप देखो दिमाग खराब हुआ, कचरा बना के फेंक दो ये, ठीक है। तो आप देख लेना कौन सा अच्छा लग रहा है आपको। ये लो, ये बचपन में खूब बनाए होंगे, ये बनाए क्या, है ना, अभी बनाते हो क्या?
लाइन।
<laughs> ये बना है वो जहाज है पानी वाला, ओरिजिनल जहाज कहाँ बन जाएगा। ठीक है, अब इसमें से आपको कौन सी चाहिए सब में वो देख लो आप, कौन सी चाहिए। चलो यहाँ पे मैं जो है पुश अप वाली कर देता हूँ, ये देखो, ठीक, या फिर एक साइड से आ रही थी कवर करके, ये देखो, ठीक। तो इसको हम कर देते हैं सभी में, अप्लाई ऑल बताया था मैंने, अप्लाई ऑल मतलब जितनी भी स्लाइड है सब में अप्लाई हो जाएगा। ये देखो, अब देखो अप्लाई होने का मतलब होता है स्टार लग जाना, देखो लगे स्टार, स्टार लग गए, इसका मतलब एनिमेशन या ट्रांजिशन जुड़ चुका है। अब एक चीज बताओ, ये तो जब अगर रन करते हैं, जैसे स्लाइड शो दिख रहा है यहाँ रन कर सकते हैं शुरू से, और एक करंट, शुरू से का मतलब होता है फर्स्ट, और करंट का मतलब जैसे हम फोर्थ नंबर पे है और अगर करंट प्रेस करते हैं तो ऊपर से रन ना होकर वो हार्डवेयर से रन होगा, समझ गए। करंट मतलब जहां से है, ठीक है। जैसे मैं बोलूं उधर से इधर तक आ जाओ सब लाइन से, और अगर मैं बोलूं पांचवें नंबर जहां से है उधर से आओ, तो इसका मतलब पांचवें नंबर बोलूंगा तो कौन सा, कौन सा करंट, और अगर मैं स्टार्टिंग से बोल दूंगा तो बिगिनिंग, ठीक है। तो अभी हम शुरू से करना चाहते हैं करंट से, शुरू से कर दो। देखो ये देखो, पहली स्लाइड में भी पर्दा नहीं खुला, दूसरी में भी, सब कॉमन है, देखो सब एक सी रन हो रही हो रही है, जबकि हम चाहते हैं पहली वाली थोड़ी यूनिक रहे, रहना चाहिए कि नहीं। मतलब हर एक टीम में एक कप्तान होता है, कैप्टन नहीं रहता। जिस टीम में कप्तान नहीं वो टीम थोड़ी है, वो भीड़ है, समझते हैं कि नहीं। भीड़, अगर मैनेजर नहीं रहेगा तो एम्प्लॉय कौन से काम के, वो तो अपने मर्जी से काम करेंगे, जब चाहे जब जी में आ रहा है और आ ही नहीं रहा समझो, ऐसा सोच लो। चलो इस बस स्लाइड में हम पहली वाली में जाकर क्या करेंगे, सबको अप्लाई करने के बाद इसको दे दो पर्दा वाला इफेक्ट, ठीक है, और अब रन करो, यहां जाओ फ्रॉम बिगिनिंग, ये देखो, ठीक है। अब देखो पर्दा खुला, डायरेक्ट मूवी का नाम दिख गया, डायरेक्ट सारी चीजें दिख गई हमको। तो ऐसा होना चाहिए क्या? नहीं, ये भी उड़कर आना चाहिए, आते कि नहीं। देखो मूवी जब चालू होती है तो पर्दा खुला और फिर आता है डायरेक्टर कौन है, हीरो कौन है, मूवी कौन सी है, सब आते कि नहीं किक करके, कि वहीं चिपका देते हो, उड़ उड़ के आते हैं या फिर जैसे भी आते हैं, बैठ बैठ के आए, उड़ के आए, कैसे भी आते पर आते हैं। अच्छा इसको क्लिक करेंगे, देखो दूसरी में वो इफेक्ट मिलेगा जो हमने दिए अभी, हो रहा है ना, ये देखो, ये अगर राइट क्लिक करोगे तो एंड शो कर सकते हो, मूवी एंड करना मतलब शो एंड करना, क्लिक कर दो, हट गया। अब देखो हमने ट्रांजिशन देना देख लिए, किसमें देते हैं, स्लाइड में। स्लाइड सेलेक्ट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, हम बोल रहे हैं स्लाइड में देना, स्लाइड सेलेक्ट होना चाहिए। अगर हम बाहर क्लिक कर देते हैं, ये देखो, ये देखो, अब आप जैसे यहाँ बैठे हो तो अभी आप स्टूडेंट हो, मेरे लिए बाहर घूम रहे हो तो क्या हो, नॉर्मल पब्लिक, समझ गए कि नहीं। तो आपको स्टूडेंट बनने के लिए कहाँ आना पड़ेगा, यहाँ बाहर में आपके ऊपर दबाव बना सकता है और ना आप मेरे ऊपर दबाव बना सकते हैं, ठीक है। नहीं तो रास्ते में पकड़ के बैठ गए, चलो पढ़ाओ उधर, है ना। इतना तो हिम्मत नहीं है और ना आप इतनी इच्छा कर सकते हो, क्योंकि यहीं पढ़ के बोर हो जाते होंगे तो उधर क्यों पढ़ोगे, ठीक। वो बात अलग है मैं पढ़ाऊंगा नहीं पढ़ाऊंगा, बात का मैटर है, पर आप ऐसा करोगे ही नहीं। क्यों? क्योंकि उधर ही पका देता है ये व्यक्ति, तो उधर काय के लिए पकड़ेंगे और होता है, क्योंकि यही कितना पका देता हूं मैं। चलो ट्रांजिशन समझ में आया। जब हम स्लाइड सेलेक्ट नहीं करेंगे तो ये सब कैसे दिखेंगे, हाइड यानी डिसेबल, काम नहीं करेंगे। पर हम किसी स्लाइड को सेलेक्ट करेंगे सारे इनेबल हो जाएंगे, यानी काम करने योग्य। पर अब देखो यहाँ पे इस हेडिंग को हमको एनिमेशन देना है तो इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि नहीं। तो देखो इसके बॉक्स को हमने क्लिक कर लिए, जैसे क्लिक करें तो एनिमेशन देखो अभी हम जो है स्लाइड को सेलेक्ट करते हैं, स्लाइड को, तो देखो अभी दिख रहा है क्या। और जैसे ही हमने इसमें क्लिक करे आप, मतलब इस, इस एनिमेशन के लिए ऑब्जेक्ट का सेलेक्ट होना जरूरी है और ट्रांजिशंस के लिए स्लाइड का सेलेक्ट होना जरूरी है। बस इतना याद रखना। अब इसमें से किसी को मैं मारना चाहता हूं या बोलना चाहता हूं बुरा बुरा, तो पहले उसको टारगेट बनाऊंगा कि नहीं, नहीं पता चल रहा है गेहूं के साथ घुन भी सब पिस रहा, बोले बोल किसको रहा है, ठीक है, अंदर ही अंदर से गाली देंगे। तो इसलिए मैं जो गलती करेगा उसको पहले क्या बोलूंगा, हाँ ते कोई बोल रहा हूं ऐसा उंगली दिखा के, नाम लेके जैसे भी। तो ऐसे ही हम अगर किसी को देना चाहते हैं कोई इफेक्ट, तो सबसे पहले उसको उस जगह पे पहुंच जाओ या उसको पकड़ लो जैसे भी, ठीक है। और उसके बाद अपन देखो यहाँ से कोई भी इफेक्ट दे सकते हैं। देखो ये एक पर्टिकुलर में आ रहा है, सभी में आ रहा है, एक ही में बस आ रहा है जिसको हम देना चाहते हैं। देखो ये, ये देखो, अब जो आपको अच्छा लगे वो दे देना, अब मेरी दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद देखो ये लोगो आना चाहिए, ये मूवी का नाम आ गया, फिर मूवी देखो ये दिख गया, ठीक है। फिर ये कंप्यूटर दिखना चाहिए, कंप्यूटर कैसा दिखेगा वो आप देख लो। देखो यहाँ पे बहुत सारी चीजें दी है, ये है ना, यहाँ पे इसके लिए अलग से इफेक्ट आ गए। देखो पूरा घूमेगा क्या? हाँ घूम गया घूम गया <laughs> ठीक है, ये भी ठीक है ना। वो दिखाना चाह रहा है कि मैं थ्री डी हूं, सिंपल सी बात है भाई, थ्री डी है तभी दिखा रहा है। अपन बोलते हैं ना ज्यादा दिखावा करता है, तो जिसके पास है तो दिखा रहा ना, नहीं रहेगा तो क्या दिखाओगे ये बताओ, ये भी तो बनता है ना। अगर वो उनने ऐसा बोल दिया तो आपकी क्या रह जाएगी, इसलिए बोलो ही मत। वो दिखाए चाहे छुपाए, अपने फर्क ही नहीं पड़ता, समझ गए ना। कभी भी कुछ चीजें बोलने से पहले आप सोच लो कि उस चीज को अगर मैं बोलूंगा तो मेरे ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर आप ऐसा सोचने लगे या ऐसा रुक कर बोलने लगे तो आप किसी को कुछ नहीं बोलोगे और आपका व्यवहार कभी खराब नहीं होगा, नहीं होगा ना। पर गुस्से में तो अरे छोड़ो ना, ला तलवार निकाल। <laughs> चलो अब रन करें इसको। रन करने के लिए कहां जाएंगे, फिर से स्लाइड शो में, और कहां जाएंगे, बिगिनिंग।
अब देखो भाई, मूवी स्टार्ट हो चुकी है, है ना, पर नाम नहीं आया है, है ना, नाम नहीं आया मतलब अब नाम आएगा क्लिक करने पे, है ना। उसके बाद देखो लोगो, और तीसरी बार क्लिक करेंगे तो ये भाई साहब घूमेंगे। अब देखो, देखो उसमें चक्का भी लगे, देखो ध्यान से, ये देखो लग गए। ऐसा रहना चाहिए अपने मॉनिटर में भी, देखो पूरा घूम रहा है। अब उसमें अलग स्टाइल भी दे सकते थे अपन, घुमाने की जगह उल्टा सीधा जैसे भी। ये देखो, ठीक, अब वो घूमते जाएगा, नहीं रुक गया, ठीक, इतना हो गया। अब वो बोल रहा है ठीक है अब काम खत्म, अब अगली स्लाइड में चले जाओ आप। तो अगली स्लाइड आ गई, इसमें कोई इफेक्ट दिए थे क्या? नहीं, तो इसमें देंगे ना। तो आपको एंड शो की बजाय कीबोर्ड में एस्केप बटन होती है, ई एस सी, ये कॉर्नर में लेफ्ट साइड में टॉप पे, इस पे क्लिक करोगे तो भी आपका जो शो है वो एंड हो जाएगा। अब इनमें देना है तो देखो क्या करेंगे, ट्रांजिशन देंगे कि एनिमेशन देंगे? इनमें एनिमेशन, ट्रांजिशन भूल जाओ, ट्रांजिशन हम स्लाइड में देते हैं। चलो एक एक करके, जैसे ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट कैसा आना चाहिए इस प्रकार, अब ये किस प्रकार आना चाहिए, ठीक है। अब फिर से रन करके देखो, अब यहाँ इसी को बस रन करना है, पहले वाले को रन करें, पहला वाला देख लिए ना, जब शुरू से करना है उसको बिगनिंग कर देंगे, पर अभी हमको इसी को बस देखना है। देखो क्लिक करें, सब्जेक्ट आ गया। अब हम फंडामेंटल को समझा देंगे, फिर पीसी पैकेज को, फिर फिर उसके बाद मल्टीमीडिया। जब कंप्लीट हो गई कहानी तो अब आगे निकल लो बोल रहा हूँ, ठीक है। तो अब ऐसे ही अगली स्लाइड में देते बनेगा, सब में बनेगा कि नहीं? तो आपके लिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन मतलब मेन एग्जाम के लिए, Powerpoint में ट्रांजिशंस किसे कहते हैं, किन्हीं दस ट्रांजिशंस को समझाइए। तो अब यहाँ कितने सारे दिख रहे हैं, देखो दस आपको नाम याद रखना है और कौन क्या करता है, कचरा वाला, पर्दा वाला, चिड़िया वाला, सब ऐसे नाम याद रख लेना, उनके बारे में लिख देना, ठीक है। जैसे आप ऐसे डिजाइन बना सकते हैं कायदे से, काले पेन से, पेंसिल से नहीं बनाना, काले पेन से बनाना। पेंसिल से इसलिए नहीं बनाना क्योंकि कॉपी जचते तक शायद पेंसिल का कलर ही छूट जाए, तुरंत कॉपी जच जाएगी, अभी जाएगी मतलब जैसे आठ दस दिन एग्जाम चलते हैं, आपने पहले दिन का एग्जाम दिए, कॉपी बंडल बन के रखी गई, फिर उसके बाद दस पंद्रह दिन जाने में लगेगा। अब वहां से सप्लाई होगी, कहाँ चेक होना है, क्योंकि मेन यूनिवर्सिटी में चेक नहीं होना, सप्लाई होगी सेंटर बांटेंगे और वहां जाके कहीं पटक रहा है, कहीं कुछ कर रहा है, घसटा रही कॉपी, तो उससे क्या होगा, पेंसिल गई, सामने वाला बोलेगा डायलॉग बॉक्स बना है कि खाली छोड़ा है, दिक्कत होगी कि नहीं। तो इसलिए ब्लैक पेन से बनाओ, क्योंकि मिटाने का छोड़ दो, आप बच्चे थोड़ी हो, कॉलेज में हो, इसका मतलब कैसे बच्चे हो क्या, बुढ़ा गए, बुढ़ा गए मतलब चौदह साल के बाद आप बच्चे नहीं रहते। संविधान में भी लिखा कि चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को कारखानों में नहीं लगाना है, इसका मतलब चौदह साल से बड़े वाले वयस्क है। ये मत सोचने का अठारह हो गए तब आईडी बनती है, वो गलत बात है, ठीक है। वोट के लिए बन रही वो, बाकी बच्चे तो आप चौदह तक हो ना।
और शिक्षा भी चौदह से छः से चौदह तक बस है। और अगर कोई बोलता नहीं कि माँ बाप की जिम्मेदारी हमको पढ़ाना, तो अठारह साल तक बस होती जिम्मेदारी, उसके बाद आप उनके सिर पे बोझ हो, है ना, सर पे चढ़ के नाच रहे। तो आप अठारह साल के होने से पहले जॉब करना शुरू कर दो, छोटी मोटी जेब खर्च के लिए पर करो। ये मत बोलो कि हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो हम बड़ा महान काम कर रहे हैं। किसके लिए कर रहे हैं ये महान काम? आपकी नौकरी लगेगी तो माँ बाप को भी नहीं पूछोगे तुम तो, तो उनके लिए तो कर ही नहीं रहे तुमको, है ना, भाई बहन के लिए कोई नहीं करता, तो आप किसके लिए कर रहे थे? खुद के लिए। सिंपल सी बात है, सोच के देखो ना ये चीज। चलो ट्रांजिशंस क्या होता है किन्हीं दस को समझाइए। फिर ऐसे ही पूछ लेगा एनिमेशन क्या होता है किन्हीं दस को समझाइए। तो यहां भी आपको देखो यहाँ चार प्रकार मिलेंगे। एंट्रेंस, जैसे देखो उदाहरण, आप वहां से आए मतलब हो गया एंट्रेंस, ठीक है। उसके बाद आप क्या करे हो, यहीं इधर वाले से पूछ लो चल बताना क्या करे, जैसे बना क्या, ऐसा वैसा होते कि नहीं यहीं यहीं, तो वो क्या हो गया सेकंड नंबर यानी कि एम्फेसिस। उसके बाद आप जाते कि नहीं बाहर, बाहर जाना मतलब एग्जिट। और एक होता है मोशन, बाहर जाओगे तो उड़ उड़ के थोड़ी जाओगे, पैदल जाओगे, दाएं बाएं जो भी मुड़ोगे तो वो हो जाएगा आपका मोशन। चलो एक में देकर देखते हैं। यहाँ पे हम जो है कार लेकर आते हैं, कार का एक लोगो लेकर आते हैं यहाँ से कहीं से भी हम ऐसे, कार का कार्टून होता है कि नहीं, छोटे कार कार्टून आते हैं ना, चलो कार ये इनमें से ना, चलो कौन सी पसंद है, अब इनमें से तो कोई भी ला सकते हैं अपन, ऐसा मत सोचने कोई पसंद है।
सर सेकंड वाली।
ये वाली धुआं भी छोड़ रही जो, चलो यहाँ धुएं वाली लेखा जाते हैं। नहीं यहाँ थार ही नहीं है ना, वो लोगो है वो तो, थार आर नहीं आएगी यहाँ पे, ठीक है। चलो कहीं खाली स्लाइड में चलते हैं और एक एक कार को चलाना सीखते हैं अपन। जैसे ये कार लाए अपन ने, अब ये कार जो है चलना चाहिए कहाँ तक, वहां तक। तो इस पिक्चर का एक जो इफेक्ट होता है, जैसे फॉर्मेट देखो पिक्चर आ जाता है, आता है कि नहीं MS Word में भी, तो यहाँ पे आपको कलर दिखता होगा, ये दिख रहा है सबको कलर दिख रहा है। यहाँ सेट ट्रांसपेरेंट कलर में जाओ और इसके वाइट पर क्लिक कर दो। अब ये पूरी तरीके से नहीं हटा, कोई दिक्कत नहीं भाई, ठीक है, उनने वाटर प्रूफ कोडिंग करके रखा है वहां पे ता, ताकि उसकी पॉलिश ना उड़े, ऐसा समझ लो। अब ये कार यहाँ से लेकर यहाँ तक जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए कि नहीं बताओ। देखो सड़क पर चलेगी, यहाँ तक चलेगी, अब रियल में नहीं चलेगी पर अपन उसमें एनिमेशन देंगे। कैसा देंगे, कहाँ चले जाओगे, एनिमेशन में ट्रांजिशंस में? एनिमेशन में ऑब्जेक्ट है ना, स्लाइड थोड़ी है। तो यहाँ जाओगे आप सीधे और देखो यहाँ पे आपको कौन सा दिख रहा है, देखो कहाँ ले जाना है उसको, लाइन, लाइन ही बनाना ना, या फिर लाइन ना बना के रुको, लाइन नहीं बनाते, कस्टम करते। यहाँ पे देखो एक कस्टम भी होगा, फिर से सेलेक्ट करो और यहाँ नीचे देखो एक कस्टम लिखा होगा, लिखा है। चलो कस्टम पे आप इसको सीधे क्लिक करो कि सीधे यहां तक आए और रुक जाए, ठीक है, और क्लिक छोड़ दो।
पार्किंग हो गई, पूरी तरीके से पार्किंग नहीं हुई। थोड़ा पीछे कर दोगे तो क्या हो जाएगा, यहीं रुकना चाहिए इतनी, देखो इतनी रुकना चाहिए। चलो इसको रन करते हैं। अब स्लाइड शो में जाओ और करंट देखो अभी रुकी है, अब चालू करोगे कि नहीं कि वैसे चल जाएगी? चालू करेंगे, रुक गई, देखो दीवार में टकराई है ना। अब ऊपर भी चलना चाहिए ना, पर ऊपर ऐसी नहीं चलेगी वो। अब ऊपर ऐसी चलेगी तो व्यक्ति उलाट जाएंगे, तो इसलिए वो सीधी उड़ जाएगी ऊपर। सीधी उड़ेगी कि नहीं? ऊपर जाएंगी मतलब सीधे उड़ेगी। तो उसके लिए क्या करेंगे अपन, देखो यहाँ पे अपन ने एनिमेशन दिए हैं, कौन सा वाला, यहाँ अपन ने एनिमेशन दिए हैं एक सिंगल, सिंगल मतलब यहाँ तक जाना चाहिए। तो एक और अपन ऐसा दे सकते, दे सकते ना। चलो इसको डिलीट मार दो, डिलीट ही कर दो वो वाले एनिमेशन को। हम कस्टम में जाते हैं फिर से इसको सेलेक्ट करके, और कस्टम में जाने के बाद हम जो है इसको इस प्रकार और फिर सीधा ऊपर ले जा लेते, चाहे तो आप वापस ले आओ यहाँ तक, ठीक है, ये ठीक है। तो देख लेना आप कहाँ से क्या ले जाना चाहते हैं ना। इसको थोड़ा सा इधर कर दो ताकि कहीं टकराए ना, हाँ देख लेना अपने हिसाब से। चलो इसको भी क्या कर देते, अब वो कहीं दीवार पर घुस के टर्मिनेटर 2 मूवी देखे कि नहीं, आयरन मैन टर्मिनेटर, कहीं भी घुस जाते हैं वो, ठीक है। लोहे का मैन है वो, लोहे का भाई, क्या दीवार में कहीं से घुस जाए, वो धरती में घुस जाए, कोई फर्क थोड़ी पड़ता। देखो अभी रुकी हुई है ये, ये देखो <laughs> ठीक है। तो आप बताओ, अब तो आप कहीं चला सकते हैं ना। अब देखो झिकझैक झिकझैक चला के देखते हैं, झिकझैक मतलब समझते हैं कि नहीं? हाँ, कहीं से भी कोई भी घूम घाम के वो इस एनिमेशन को पहले हटा दो और फिर से सेलेक्ट करके क्या करो, आप देखना है ना, इसको घुमाते घुमाते जाओ, ठीक है, ब्लास्ट नहीं होगी। और लाख है यहाँ पे खड़ा कर दो बीच में, लाइसेंस इसमें बनना चाहिए <laughs> ठीक है। अब स्पीड भी रहती है इसमें, स्पीड नहीं दिख रही यहाँ पे, मतलब ये कितनी स्पीड से चलना चाहिए इसकी स्पीड भी रहती है।
कार को फेल कर लिया तो
क्या बोले,
कार को फेल कर लिया तो बहुत स्पीड है।
समझ गए? कर बन जाएगा कि नहीं? किसी को चला सकते आप, इंसान को लाके इंसान को चला सकते, रियल में इतनी चलेगा पर उड़ रहा समझो, ठीक है। जैसे आपके पास ये पावर आ जाए तो आप तो यहीं से एक बटन दबाए चले उड़ते उड़ते, है ना। देखो अभी बिना मतलब बिना इंजन वाली गाड़ी आ गई है, मतलब कौन सी आ गई है, बैटरी वाली। तो कुछ समय बाद अपने में भी मोटर फिट हो सकती है, नहीं हो सकती, बता, हो जाएगी। अरे शूज बना देंगे ना चक्के वाले, हैं? जैसे आपने स्केटिंग देखी कि नहीं, कौन कौन चल लेता है इसमें, आप मुंह फूट जाएगा अब, है ना। प्रैक्टिस चाहिए उसमें, क्योंकि उसमें बॉडी का बैलेंस जरूरी है। पता चल रहा है जा ही रहे जा ही रहे और बिना ब्रेक के घुस गए कहीं दीवार में, ठीक है, तो दिक्कत हो जाती है क्योंकि ब्रेक थोड़ी रहता है उसमें। और ब्रेक वाली भी रहती है, वो एक छोटी साइकिल भी आती है एक पैर वाली, वो उसमें कोई मिल गया हम देखे होंगे ऋतिक रोशन वाली, है ना, वो भी खतरनाक रहती है, जादू के लिए भाग जाता है वो साइकिल से, ठीक है। चलो यहाँ आप बताओ, अब आपसे जो चीज आ, मतलब कल छूटी थी वो अपन ने यहाँ से कवर कर ली है। एनिमेशन भी हो गया, ट्रांजिशन भी हो गया, स्लाइड शो भी हो गया, ठीक है। अब हम एक चीज देखने वाले हैं यहाँ सेक्शन। सेक्शन का मतलब क्या होता है, कहीं सुने क्या इसके पहले? ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ते हैं तो ज्यादा बच्चे भीड़ हो जाती है तो ए बी सी बांट देते हैं, बांटते हैं ना। सीबीएसई में होता है ऐसा ज्यादातर, हिंदी मीडियम में तो साफ भर दो बिल्कुल एक साथ, है ना। सीबीएसई में होता है, सीबीएसई में क्योंकि सब भीड़ वहीं रहती है तो एक साथ ना पढ़े उसके लिए ए बी सी कर देते हैं। क्लास चेंज होती है क्या? नहीं। इसका मतलब यहाँ भी सेक्शन का मतलब ये पीपीटी चेंज नहीं होगी, सिर्फ इन स्लाइड का कलेक्शन अलग कर दिया जाएगा, कुछ स्लाइड अलग, कुछ अलग, कुछ अलग, है ना। तो उसे हम क्या बोलेंगे, सेक्शन। अब सेक्शन बनाए क्यों जाते हैं, ताकि हमको आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ भी हमारे सामने कितनी स्लाइड है, अभी तो पंद्रह ही है, हो सकता है ये पचास हो, पांच सौ हो। जैसे अभी मैंने एमपी की जो पीपीटी बनाया हूँ उसमें तीन हजार स्लाइड है, तो तीन हजार स्लाइड में से मान लो मैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे जाना चाहता हूँ, तो एक तरीका है फाइंड रिप्लेस करो, दूसरा तरीका स्क्रॉल करते जाओ, देखते जाओ कहाँ है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सेक्शन बनाना पड़ेगा कि भाई सौ सौ स्लाइड का अलग अलग हमने भाग बना दिए, तो हम उस टॉपिक का नाम देखेंगे, उस पर जाकर डायरेक्ट क्लिक कर लेंगे, तो उससे क्या होगा, आसानी होगी ना। तो यहाँ बताओ मुझे, अगर किसी को बोला जाए, जैसे यहाँ देखो जूम इन जूम आउट पता है कि नहीं सबको ये, तो इससे तो सिर्फ ये बस बड़ा हो रहा है, छोटा कौन सी बीच की स्लाइड ये बड़ा हो रहा है, तो इसके लिए कंट्रोल की दबाना कीबोर्ड से और माउस की बटन ले, मतलब कौन सी गोल वाली है ना, उसको ऐसे घुमाओगे देखो छोटा हो गया, उसी के ऊपर आप घुमाना यहाँ नहीं, यहाँ घुमाओगे तो ये बड़ा होगा। अब किसी को पकड़ के बोल रहा है चल ये काम कर, दूसरा थोड़ी करेगा, वही करेगा, है कि नहीं। तो किसके सामने घुमाना है, जिसको बड़ा करना है। जैसे मान लो इसको बड़ा करना है तो इसको अपन ने घुमा दिया, और उसको छोटा करना है तो छोटा कर दिया। चलो यहाँ देखो इंट्रो की अगर बात आए तो इतने दो स्लाइड इसमें काफी है, और अगर सिर्फ फंडामेंटल पढ़ाना तो यहाँ से चालू होगा, तो हम इसके ऊपर राइट क्लिक करके क्या बना देंगे, एड सेक्शन। और यहाँ नाम बदलने का भी आता, नहीं आता तो वहां बदल भी सकते हो। तो इसका नाम क्या रख देंगे अपन, फंडामेंटल्स बस कर दो, बड़ा नहीं लिखना। तो देखो अगर इसमें गलती से बदल दी है कोई नाम तो आप रीनेम कर सकते हो, गलती से बन गया तो हटा सकते हो। उसके बाद देखो इसके अंदर जितनी भी स्लाइड है वो सेक्शन के साथ में हटाना तीसरा ऑप्शन, ऐसा हटाएंगे नहीं पर कभी जरूरत पड़ जाती है। रिमूव ऑल सेक्शन, यानी जितने सेक्शन है सिर्फ सेक्शन बस उड़ेंगे, बाकी स्लाइड आपकी नहीं जाएगी। उसके बाद मूव अप, लड़ाई झगड़ा होता है कि नहीं, मेरे को तीसरे में क्यों रखा, मेरे को पहले में क्यों नहीं रखा, ऐसा बोलते हैं कि नहीं। तो मूव अप, मूव अप मतलब इस सेक्शन को आप ऊपर ले जा सकते हो, वो डिफॉल्ट दिख रहा है उसके ऊपर। और अगर मूव डाउन करना तो उसके नीचे कुछ रहेगा तो ना। फोर्थ नंबर वाले, फोर्थ ग्रेड होता है कि नहीं नौकरी में, फोर्थ ग्रेड वाले को डिमोशन करने बोलो कहाँ जाएगा वो, कहीं जाएगा वो, वो तो निश्चिंत बैठा रहेगा, इससे नीचे थोड़ी, अब धरती में बैठा वाला व्यक्ति थोड़ी बोलेगा गड्ढा खुद का गड़ा दे, इतनी मेहनत कोई करेगा क्या? नहीं। तो इसलिए नीचे जा सकता है कि अभी, क्यों? क्योंकि इसके नीचे सेक्शन ही नहीं है, अगर रहते तो जा सकता। और एक होता है कॉलेप्स। चलो पहले पूरे सेक्शन बना देते हैं। कैसे बनाते हैं, हमने देखो प्रोग्रामिंग तक देखे इंटरनेट, यहाँ पीसी पैकेज का बना दें, राइट क्लिक करेंगे क्या बनाएंगे, और यहाँ बना देंगे क्या, पीसी। उसके बाद देखो एक्सेस का होगा है, इसको राइट क्लिक करेंगे और क्या करेंगे, एक्सेस। अब बताओ यहाँ हमने सब सेक्शन बना चुके हैं। हम मान लो इस सेक्शन को राइट क्लिक करेंगे, कॉलेप्स। कॉलेप्स का मतलब होता है सिकुड़ना, क्या होता है, सिकुड़ना, और एक्सपेंड मतलब फैलना। जैसे ट्रेन में जाते कहीं जाते हो तो आप सीट पकड़ना चाहते थे, फैल के बैठ जाते बिल्कुल, ये मेरे दोस्त इधर परिवार वाला आ रहा है, इधर ये आ रहा है, ऐसा बोलते कि नहीं। और अगर ज्यादा ही बढ़ गए आपके परिवार वाले चार पांच, तो ऐसे कंजेस्टेड एरिया में थोड़ा थोड़ा आड़े टेढ़े होकर बैठ जाते। तो आड़े टेढ़े होकर बैठना मतलब कॉलेप्स, और वही सीट पकड़ना मतलब एक्सपेंड, ठीक है, अच्छे फैल जाना। मोटे व्यक्ति को सीट पकड़ने की जरूरत ही नहीं, अगर नहीं मिली तो दिक्कत होने वाली है, और अगर बैठ गया उसके बाद कोई उठा दे उसको, सामने वाला खड़ा रहे, उठने वाला नहीं है, वो उठने वाला नहीं है, उठने वाली नहीं है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ऐसा मतलब वो मत करना, दोनों ही हो सकते हैं। ट्रेन में जाते हैं कभी देखे होंगे ना, डेस्टिनेशन मतलब अपने यहाँ से डेस्टिनेशन ही मिलती है, यहाँ जो बैठ गया मतलब वो नहीं उठेगा। पर बीच में देखो आप भोपाल पहुंचते पहुंचते या कहीं नेक्स्ट टारगेट सिटी पहुंचते पहुंचते कितनी भीड़ हो जाती है जनरल बोगीच में, ठीक है। तो जनरल में जाओ पर कभी कभी। चलो यहां से कॉलेप्स मतलब क्या होगा, देखो सिकुड़ गए, और कहीं राइट क्लिक करके एक्सपेंड करोगे तो सब फैल गए। तो अब देखो जरा यहां से अपन क्या कर देते हैं, एक एक करके उसको सिकोड़ देते। अब इसमें आसानी हो रही ना, देखो कौन से टॉपिक में जाना चाहते हैं आप, फंडामेंटल, सीधे गए इस प्रकार, उसमें काम करना शुरू, और वही बस एक्सपेंड होगा, बाकी के सीधे कॉलेप्स मिलेंगे। देखो अगर आपके पास 500 स्लाइड भी है तो भी अब दिक्कत नहीं होने वाली, मतलब आप 50-50 स्लाइड या 100-100 स्लाइड का अलग अलग भाग बना सकते हो। उसको क्या बोले अपन ने, क्या बोले, सेक्शन, ठीक है। अब इनमें से आप इसको पढ़ाना चाहते थे इसको बस रन कर लो, रन करना बता दिया मैंने, करंट से रन करना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हर समय शुरुआत से ही करो और उतना पता चल रहा है, उतनी स्लाइड किसी ने पढ़ लिया दिमाग खराब होगा कि नहीं, बोले हमने जो पढ़ ली उसी को बार बार रिवीजन, मतलब एक हद तक ही रिवीजन है। साल भर में एक ही टॉपिक पढ़ाता हूँ, वर्ड वर्ड वर्ड, अच्छा लगेगा। रिवीजन एक समय तक है, ऐसा नहीं है कि हर दिन कोई नया आ रहा तो रिवीजन करा, पहले वाले क्या करेंगे, वो भी दिक्कत है ना, तो इसलिए रिवीजन भी घातक है। चलो यहां से हमारा सेक्शन हो गया, और सेक्शन छूटा था वो भी है कंप्लीट। देखो उसमें वही ऑप्शन है, तो अलग से कुछ नहीं। MS Powerpoint में सेक्शन को समझाइए, बन जाएगा।
समझाइए तो बनेगा नहीं, पर करते बन जाना चाहिए, है ना। अगर कर लोगे तो लिखना बन जाएगा, करोगे तो, नहीं तो लिखने की सोचोगे तो नहीं बनेगा, पहले करना, ठीक है। अब क्या बचा बताओ मुझे, ये सारी चीज हो गई। इधर से बताओ यहाँ पे अपन ने क्या क्या देखे थे। जैसे मान लो ये सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट को हम क्या बनाना चाहते हैं, स्मार्ट आर्ट में बदलना चाहते हैं, तो यहाँ से हम बदल सकते हैं। देखो बहुत सारी चीजें दी है, देखो ये करे थे कल अपन ने, है ना। इनमें से आप कोई भी चीजें ऐसे देखो, ये ठीक लग रहा है, क्या ठीक लग रहा है वो आप देख लेना, कौन सा अच्छा लग रहा है ये, है ना। एडिट करना तो यहाँ से एडिट कर लेना टेक्स्ट ईयर से। और अगर मान लो इसकी स्टाइल चेंज करना तो आप स्टाइल चेंज कर सकते हैं। देखो ये, ये देखो, ठीक है, जो भी चाहिए वो आप देख लेना। उसके बाद और क्या बचा अपना, ट्रांजिशन भी हो गया, एनिमेशन हो गया, स्लाइड शो हो गया, ठीक है। रिकॉर्ड की जरूरत नहीं, स्पेलिंग एंड ग्रामर की जरूरत नहीं। अब व्यू देख लो, दो चार ऑप्शन खत्म। जहां व्यू का मतलब क्या होता है, दिखाना। इसका मतलब अभी नॉर्मल व्यू देख रहे हैं अपन। Powerpoint के विभिन्न व्यू को समझाइए ये पूछेगा, तो आप कितने समझाओगे देखो जरा, normal, outline, slide sorter, notes page और रीडिंग व्यू। और रीडिंग व्यू का मतलब होता है जो हमारा स्लाइड शो होता है कि नहीं, उसी के जैसा दिख रहा है। पर देखो स्लाइड शो में टास्क बार नहीं दिखता है और ना ही टाइटल बार दिखता है, तो ये क्या अंतर है इसमें? सिर्फ ये बोल रहा है कि आपको आंखों को अच्छा लगे इस हिसाब से मैंने पेश कर दिया, अब आप पढ़ लो, ठीक है। रन नहीं हुआ है, सिर्फ रीडिंग व्यू खुला है, ठीक है। तो देखो वही चीज है सेम टू सेम। ये देखो जैसे हमारा वही जो था मतलब स्लाइड शो था, स्लाइड शो किससे होता है देखो यहाँ भी दी है आपको, देखो कुछ बटन दी है क्या, दी है। देखो लास्ट वाला स्लाइड शो है, उसके पहले वाला रीडिंग व्यू, ठीक है, उसके जस्ट पहले वाला स्लाइड सॉर्टर। अब स्लाइड सॉर्टर का काम क्या होता है वो देख लो। कभी कभी ये होता है ना कि हमको बहुत सारी स्लाइड है और एक बार क्या सरसरी नजर मारना है कि भाई कोई गलती तो नहीं है किसी में, तो हम ऐसे देखो एक टॉपिक देख लिए, दूसरा टॉपिक देख लिए, कोई दिक्कत तो नहीं, देखो एक साथ दिख रहा है। अब ये इसका काम कब होगा, जब बड़ी स्क्रीन रहेगी, छोटी स्क्रीन है तो बड़ी करके देखना पड़ेगा। तो स्लाइड सॉर्टर मतलब होता है इस स्लाइड को इधर ले जाना है, इस स्लाइड को इधर ले जाना, तो आसानी से हम इधर उधर मेंटेन कर सकते हैं, मतलब आगे पीछे कर सकते हैं स्लाइड को, इसलिए उसका नाम स्लाइड सॉर्टर है। एक होती है आउटलाइन व्यू। चलो बताओ नॉर्मल में क्या दिख रहा है, स्लाइड दिख रही कि नहीं दिख रही है? आउटलाइन में देखो जरा वहां पे क्या दिखेगा, जो टेक्स्ट हमने लिखा वो दिख रहा है। जैसे एक तो होता है किसी टेक्स्ट पे क्लिक करो तो कहीं पहुंच जाते हैं, और दूसरा होता है कहीं इमेज पे क्लिक करो तो भी पहुंचते हैं, पहुंचते हैं। तो इमेज का फॉर्म किसमें दिख रहा है, नॉर्मल में, और टेक्स्ट किसमें दिख रहा है, आउटलाइन में। तो काम तो वही करेगा। देखो जरा क्लिक करने पे पहुंच रहा है कि नहीं, उसमें हम पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है। तो अगर आपको टेक्स्ट देखना है और इस टेक्स्ट को कंप्लीट ऐसे कॉपी करना चाहते हैं, कभी कभी होता है ना कि हमने इतना सारा टेक्स्ट लिखे, इसको कॉपी करो और कॉपी करके हम एम एस वर्ड खोल लेते हैं। अब देखो जरा हमको हर एक स्लाइड में कॉपी करने की जरूरत नहीं पड़ी, देखो जरा पूरा टेक्स्ट एक बार में आ गया। तो आप किसी को इंडेक्स बना के भेज सकते हैं ना अलग से, है ना। जैसे कभी कभी होता है ना नोट्स बनाते हैं हम, मतलब पीपीटी बनाए मान लो यहाँ पे, तो पीपीटी बनाए सबको एक साथ कंट्रोल ए करो और यहाँ ले जाकर पेस्ट करके थोड़ी सी एडिटिंग करो, पीडीएफ बना के भेज दो सामने वाले। पर मैं इतनी मेहनत नहीं करता। मैं क्या करता हूँ, मैं इस पीपीटी की ही पीडीएफ बना के फेंक देता हूँ। फेंक देता मतलब ग्रुप में जहां भी फेंकना, अब सामने वाला पढ़ लेगा ना। सामने वाला जो पढ़ने वाला है वो कभी भी कानून नहीं बताएगा कि हमको पीडीएफ फॉर्मेट में चाहिए या ऐसा चाहिए वैसा चाहिए दुनिया भर का। तो पीडीएफ में तो ऑलरेडी देता हूँ मैं, ठीक है। और इसमें अच्छे बड़े बड़े भी दिखते हैं तो पढ़ने में आसानी होती है, और वही डॉक्यूमेंट में देंगे तो देखो आप बुक अच्छे से पढ़ोगे कि यहाँ विजुअल में अच्छे से पढ़ोगे, हाँ तो ये ज़्यादा जरूरी ना, तो इसलिए मैं कभी भी मतलब डॉक्यूमेंट नहीं बनाता। और डबल मेहनत होगी ना, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि डबल मेहनत करूँ मैं, ठीक है। जिसको पढ़ना पढ़ लो, नहीं तो ज़बरदस्ती भी नहीं है, ऐसी वाली बात है, है कि नहीं? क्योंकि फायदा किसका होता है, जो पढ़ेगा उसी का, मेरा तो होना नहीं है। चलो नॉर्मल समझ में आ गया, आउटलाइन भी समझ में आ गया, स्लाइड शॉर्टर। अब नोट्स पेज, Comment पढ़े कि नहीं? Comment पढ़े हो? Comment का मतलब क्या होता है, कुछ चीजें है उसके बारे में हम नीचे डिस्क्राइब कर देते हैं या साइड में, उसको क्या बोलते हैं, Comment. मतलब हम उससे रिलेटेड चीजों को कुछ लिख रहे हैं कि भाई बाद में हम समझ सकें कि क्या करे थे, ठीक है, तो उसको बोलते हैं क्या, Comment. या नोट्स होती है, क्या होती है, नोट्स। हालांकि नोट्स देखो नीचे आपको दिख रहा है एक बॉक्स, इस स्लाइड के बारे में हम लिख सकते हैं this is main slide, main slide या फिर टाइटल स्लाइड, जो भी आपको लिखना है ऐसे लिख सकते हो। और अगर इसको पूरा व्यू देखना है तो नोट्स पेज क्लिक करो, देखो दिखने लगा। मतलब आप यहाँ टोकना भर भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं एंटर कर कर इसके बारे में। अब हमने उतनी मेहनत से स्लाइड बनाया, क्यों लिखेंगे हम उसमें, कुछ जरूरत पड़ेगी तभी लिखेंगे। तो उनने दे दिया है सर्विस कि भाई लिख सकते हो, पर जरूरत पड़ेगी तब। तो चलो बताओ अब यहाँ पे क्या क्या समझ में, चारों व्यू समझ में आ गए पांचों। अब एक चीज बताओ, आपको कोई निर्देश देना होगा तो पहले आपको आकर देगा कोई व्यक्ति, मेरे को बस देगा, मेरे को बस, और आपके तक आसानी से पहुंच जाएगा कि एक एक को पकड़ पकड़ के देगा, चल तू आ, तू आ, तूने नहीं सुना तू भी आ, ऐसा बोलेंगे क्या? नहीं। तो किसको देंगे, मेन, मेन व्यक्ति या मेन स्लाइड को। तो यहाँ पे मेन व्यक्ति या मेन स्लाइड को स्लाइड मास्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इसका मतलब ये लोगो हमको हर एक स्लाइड में चाहिए कि नहीं चाहिए? देखो इसमें आया क्या, अगर इसमें हम कॉपी करके ऐसे रख देते हैं तो ये तरीका भी तो है कि भाई कॉपी करके हमने क्या रख दी इधर, और अगर यही चीज हम हर पेज में रखना चाहे, देखो जरा है क्या हर पेज में, और अगर नई स्लाइड लाएंगे और सब में रख दी तो भी नई स्लाइड में नहीं आना है। तो उसके लिए आसान तरीका क्या है कि इस लोगो को यहाँ से कंट्रोल एक्स करो, यानी उठा लो, और आपको जाना व्यू में, और देखो क्या दिख रहा है, स्लाइड मास्टर। मास्टर का मतलब समझ गए कि नहीं, जो चाइल्ड स्लाइड है उसका मास्टर, यानी कि उसमें एडिटिंग करोगे तो सब में ऑटोमेटिक हो जाएगी। चलो क्लिक करें, क्लिक करो, देखो ये दिख रहा है टाइटल वाला, तो यहाँ कंट्रोल भी कर दो, और चाहे तो आप जो भी करना चाहे इस प्रकार से। चलो बीच में रखते इसको, बीच में रखने में दिक्कत ये है कि कोई टेक्स्ट आएगा तो आप दिखेगा नहीं अच्छे से, यही होगा ना, क्योंकि यहाँ देखो इतना डार्क कलर है, तो उसको क्या करेंगे अपन, लाइट। तो लाइट कर दो, किससे लाइट होता है, देखो पिक्चर फॉर्मेट वाला ऑप्शन आया था कि नहीं अभी ये, यहाँ देखो जरा कलर में जाकर देखो, ये दिख रहा है ट्रांसपेरेंट, दिख रहा है, तो ट्रांसपेरेंट कर दो इस प्रकार से, ब्लैक एंड व्हाइट कर दो, जो भी करना। और इस स्लाइड मास्टर में फिर से जाओ और क्लोज कर दो। अब देखो जरा एक में दिए हैं हमने, आ गया सब में। तो ये तरीका अच्छा है कि बुरा है? अच्छा है। किससे करिए हमने, किससे करे बताओ? स्लाइड मास्टर, ठीक है। दो चीज और देख लो, जैसे नोट्स देखे थे नहीं अभी, उसी में नोट्स मास्टर भी होता है, बस इतना ध्यान रखो नोट्स में कोई चेंजेस करना था हम किसकी सहायता से करते हैं, नोट्स मास्टर। और आप जब एग्जाम देख निकलते तो आपको व्यक्ति मिल जाते होंगे, ब्रोशर बांटते रहते हैं, ये कोचिंग फलानी कोचिंग, ये ऑफर दुनिया भर का बांटते हैं। तो वो क्या है, हाथ से बांटते कुछ मशीन वशीन से, हैंड आउट्स, क्या बोलेंगे उसको, हैंड आउट्स, हाथ से बांटना, ठीक है। तो यहाँ पे भी होता है हैंड आउट्स, क्या होता है। अब ये स्लाइड बनाया आपने, इसका मान लो आप प्रिंट करके सामने वाले को बांटना चाहते हो, तो किसकी सहायता से बांटोगे, हैंड आउट्स। अब आप एक पेज में कितनी स्लाइड निकालना चाहते हो वो कहलाता है हैंड आउट्स। तो कितनी निकालना चाहते हैं, छह, छह के बदले में हम आठ निकाल लेते हैं, सोलह, जो भी निकालना, जैसे हम मान लो दो निकालना चाहते हैं, दो आ जाएगी, ठीक है। तो आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं कहाँ से, हैंड आउट्स मास्टर से। कहाँ दिख रहा है, यानी कि इसमें बोल देगा मास्टर व्यू में कितने ऑप्शन होते हैं, तीन। तीनों में से किसको समझाना हमको, ज्यादातर इंपॉर्टेंट स्लाइड मास्टर होता है, पर आपको ये भी ध्यान में रहना चाहिए, ठीक है। जैसे आपके घर में कोई बात मनमाना तो किसको बोलते हैं घर, कोई व्यक्ति बाहर वाला आके, हाँ मुखिया जो भी रहता है, तो मुखिया को बोल दिए। कभी कभी मुखिया मम्मी भी होती है, है ना, पापा जी बस हाँ में हाँ मिलाने का काम करते हैं, रहते हैं कहीं कहीं देखे होंगे, मम्मी की चलती है, हाँ कोई की चले, बात तो एक ही है, दोनों बराबर ही होते हैं, अभी थोड़ी रहता है, है? कोई की चले क्या दिक्कत उसमें, उससे दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलो तो स्लाइड मास्टर समझ में आया, आ गया कि नहीं? रूलर मतलब समझते हो, ये बताने की जरूरत थोड़ी, रूलर आ गई देखो राइट साइड में आ गई। ग्रिड लाइन मतलब रास्ते से चलते आते, जैसे मुख्यमंत्री जी आ जाए, प्रधानमंत्री कोई भी आता तो पाउडर या कुछ से लाइन बन जाती है, बोले किस दिशा से आएंगे और किस दिशा से जाएंगे, होता है कि नहीं? तो वो क्या है, परमानेंट बनती है कि फिर ग्रिड लाइन या गाइडलाइन है वो भाई बताती है ना कि किस रास्ते से आएंगे। तो ऐसे ही हमको कुछ चीज डिजाइन करना थी, ग्रिड लाइन वो हमको बताती है कि प्रिंट आएगी कि ये नहीं, वो तो उड़ जाएगी दूसरे दिन, चूना जैसे उड़ता है, ठीक है। तो ये हम ला भी सकते हैं। और जैसे गाइड भी होती है, देखो गाइड भी बताती है कितने भागों में आप बांट सकते हैं, जरूरत नहीं है उसकी। आप स्लाइड आपकी कलरफुल है, ग्रे स्केल कर सकते हैं आप, और बैक टू कर दिए तो फिर से कलर, ठीक है। चलो अब बताओ शुरू से मुझे कोई दिक्कत है किसी को? कल हमने बहुत सारा पढ़ लिए, फिर आज से आज फिर पढ़ लिए, पढ़े कि नहीं, फिर से पढ़ लिए, ठीक है। तो इस हिसाब से रिवीजन भी हो गया और जो नहीं आए थे उनके लिए कंप्लीट हो गया फिर से, है ना। और कल का वीडियो देखे कि नहीं, देख लिए?